हेलो दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल अल्राउंटर कोच में दोस्तों मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि विटामिन कफ이 सारी विटामिन के बारे में आज हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले आज हम बात करते हैं विटामीन आ के पहले में नम जी मिंगे रसाइनिक नाम होता है Iska रसायनिक नाम रसा इनल होता और इसके कमी से जो होने वाला रोगidente है उसे वित्यामिन ए जिन चीजो में पाये जाता है कहने की सभजी हो हौ हो फल हो आधि पाये जाता है तो बहुंट सभजी कॉबगलाल फल भी होते हैं सब आधिक हैं पर आधिमी वित्यामिन Bin हौ इसके बाद हम बास करते हैं जिसके बीबन की स Penek् acompan करते लिबन गशेशन दया हुआ है और इसकी कमी से जो रोग होता है उस रोग का नाम बेरी-बेरी होता है और इसके शिरोत जो रोग होता है वो हरी सबजी दाल खमीर में ये बीवन पाए जाता है और बीटु में बीटु कर अवसाइनिक नाम राइबो फिलेमीर होता है और इसकी कमी से जो रोग होता है वो किलोसिस होटों का फट जाना ये किलोसिस नामक रोग हो जाता है इससे होट फट जाते है और इसके सरोध जो होते हैं वो चावल की भूसी जो होती है डूद पनीर अंडा आधी चीजों में पाए जाता है इसके बाद हम बात करते हैं B3 के बाद B3 में इसका रसाइनिक नाम इसका रसाइनिक नाम पैंटाथैनिक अंगल होता है और इसकी कमी से जरोव होता है वो डर्मेटाइटिस विरद्धी रुखजना जब इसकी कमी होती है विटामिन B3 के इसमें ज़्यादा कमी है तो डर्मेटाइटिस नामक रोग हो जाता है चर्म रोग कहते हैं चर्म रोग के नाम से भी जाना जाता है और इसके शरोध येस्ट यानि खमीर जो होता है खमीर सभी सामानिया खाद्य पदार्थों में पाय जाता है ये बी थ्री उसके बाद बी फाइफ बी फाइफ का रसाइनिक नाम निकोटीनिक अमल होता है और इसकी कमी से जो रोग होता है वो मानसिक ऐसंतूलन त्वैचे संबन्दी रोग मानसिक ऐसंतूलन यानिके दिमाग का कुछ ऐसा ही बौलापन थोड़ा बहुत पागलपन जो हता है वो मानसिक संतूलन बिगर जाना होता है और त्वैचे संबन्दी रोग जाए त्वैचे का फटना और त्वैचे जैसे रूसी सी आ जाती है हमारी त्वैचे पर खुसकी आ ये दाल दूध इसका सिरोध है ये दाल और दूध में पाय जाता है B5 इसके बाद B6 आप आपसक्स नोर ये पायरीडोक्स इसका रसाइनिक नाम है पायरीडोक्सिन और जो कमी से रोग हो जाता है वो एमिन या नींद ना आना सामान ने दुरबलता जब किसी वेक्टे को नींद नहीं आती है तो उसमें B6 की कमी हो जाती है और विटामिन B6 की कमी होने से उसमें वो उसे नींद नहीं आ पाती है और ये विटामिन B6 हैं पूर्ण रसाइन होता है उसका नाम जबाद है और से उसे होने यह जीव मुझ में छाले हो जाते हैं कभी-कभी आप खाले हो धाया जाता है और टेहे हो जाता है उतनी हमारे मुझ में तो यही कारण है कि B6 B12 की कमी आ जाती है और यह इसके सिरोथ जो है वो दूद अंडा जिगर मास इसके सिरोथ होते हैं और विटामिन C अब बात करते हैं विटामिन C की विटामिन C का रसायनिक नाम एसकोर्विक अमल होता है और जो इसकी कमी से होने वाला रोग है हम उसको इसकरवी नामक नाम से जानते हैं इसमें दातों मसूडों में खून आना जब किसी के मुह से दातों से खून आता है मसूडों से खून आता है तो उसमें इसकरवी की एक लग कि भूल्स ये उसको और मिताम रह्ट होता है और जयाता है इसके शिरोथा मिंध्राम धर्व जयाता ही विटामिन लिश्र में खटे बैसके आदे मैं जा जाता है तो इसमें विटामिनस सी में भार ओ स早ा हम सबद Vaat उसके नाम ये इसका està wären नाम है केल्सि फैरोल होता है तो कैल्सि फैरोल होता है इसका नाम और जो इसकी कमी से रोग होता है वो रिकेट्स हड़ी के दातों में विगरती बंद्यता नपुंसक स्वरी नपुन सकते विटामीनी का है दातों में विकरती यानि के हड़ी कमजोर हो जाती है आदमी की बहुत सब्सक्राइब गिर जाते हैं अचानक जो कहीं गिर जाते हैं तो हड़ी ऐसे ही तूट जाती है आराम से गिरने पर भी चटक जाती है तो हड़ी काफी कमजोर हो जाती है इसमें और ये ज्यादातार दोध में पाए जाते है इसके सिरोध जो है विटामिन डी के वो दोध में पाए जाते हैं और मास में अंडा मचल आदी इसके सिरोध है इसके बाद विटामीन है विटामीन ही इसका रसायनिक नाम टोकोफेरोल्स होता है और इसकी जो कमी सिरोग होता है वो बंद्यता नपुंसक रोग हो जाता है नपुंसक नामग रोग हो जाता है और इसके सिरोध जो होते हैं वो हरी सबजी तेल गया हू जन्तो तक मतलब जन्तो का मास माधे में पाई जाता है और विटामिन के विटामिन के फाइलोक्वीनोन इसका रसाइनिक नाम है फाइलोक्वीनोन और जो इसके कमी से रोग होता है वो रक्त का देर से जमना जब कभी आप नहीं देखा होगा कि आप जो चोट लगती है कभी- यह एक वज़ा होती है कि इसमें विटामिन के की काफी कमी है और यह जो इसके सुरोथ है वो हरी पत्तेदार सब्जियों में अधिकतरी नहीं में पायज जाता तो विटामिन के की पूर्थी करने के लिए हमें हरी सब्जी का यह प्रियोकर ना होगा हरी सब्जी खाने होंगी तब ही विटामिन के के हम मात्रा पूर्थ रोब से प्राप्त कर सकते हैं तो दोस्तों यह ट्वेल्थ क्लास का एक चैप्टर था कैमिस्ट्री में ही है आपकी रसायन विज्ञान में जैयो अनू इसका चैप्टर का नाम है कैमिस्ट्री में यह आपकी रसायन विज्ञान में तो काफी इंपोर्टेंट आ जाता है कि विटामिन A का रसायनिक नाम क्य या फिर विटामीन एक ही कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है या फिर विटामीन के सिरोथ कोई भी विटामीन देदेगा आपको विटामीन सी के सिरोथ लिखें तो आपको सिरोथ लिखने होते हैं तो काफी तरह से इसमें सवाल आ जाते हैं बनके तो 12 के लाज में पेपर तो आई जाता है इस पूरी टेबल से तो मैं कहना है दोस्तों इस टेबल को अच्छी तरह से आप याद कर लीजे इसमें से एक दो क्योंस जरूर लगता है तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए हो तो फिलीज हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को तो सब्सक्राइब बिल्कुल कर दीजिए ताकि आने वाली अगली वीडियो इस चैप्टर की भी और अन्मे चैप्टर की भी आपको नोटिफिकेशन अब तक पहुंच पाए और वीडियो को जादे ज्यादा शेयर कीजिए दो दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो के सभी पार्ट्स देखने हैं तो चैनल को दो सब्सक्राइब बिल्कुल कर दीजिए ताकि आने वाली पार्ट्स आपको नोटिफिकेशन आपके पास आपके मोबाईल में पहुंच जाए तो दोस्तो कहना यही था फिर वीडियो को ज हिसाब धन्यवाद